दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको credit card लेने की एक सही जगह और सही तरीका बताने वाला हूं। इस वीडियो में मैंने बताया था, ये मेरे ही वीडियो है, कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया था। काफी लोगों को credit card मिला, लोग हैप्पी हुए, बताए, और कुछ लोग निराश हो गए, बोले भाई हमें यहाँ से credit card नहीं मिल रहा है, कोई सुनवाई नहीं, हमारा एप्लीकेशन एरर हो रहा है, रिजेक्ट हो रहा है। तो देखिए, अब आज इस वीडियो में जो बता रहा हूं, इस वीडियो के अंदर में एक ऐसे जगह जहां पे इंडियन जितने भी बैंक्स है और जितने भी फाइनेंशियल कंपनी है जो बहुत अच्छी, जिनकी गवर्नमेंट आरबीआई अप्रूवल है, वो लोग यहां पर रजिस्ट्रेशन करके रखा है और यहां पे सारे credit card यहां पे अवेलेबल है, हर एक बैंक की, हर एक फाइनेंशियल कंपनी की। अब यहां से आप अप्लाई कीजिए, श्योर है कि आपको कार्ड मिल जाएगा। अब कार्ड क्यों नहीं मिलेगा उसका भी बात मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो प्लीज इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सैलरी आपका कितना होना चाहिए, सैलरी होनी चाहिए, सेल्फ एम्प्लॉय हो, मिलेगा नहीं मिलेगा, सारे बात इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो प्लीज ध्यान से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा और कंप्लीट देखने के बाद में अप्लाई कीजिए, आपको भी कार्ड मिलेगा, राइट। चैनल पे अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा, तो इस चैनल के आने वाले वीडियो आप बिल्कुल ही मिस नहीं कर पाए। इस कार्ड के रिलेटेड या किसी कार्ड के रिलेटेड या कुछ भी पूछना है आपको credit card के रिलेटेड, तो प्लीज आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि मुझे पता चले और मैं आपको रिप्लाई दे सकूं और आप उसे ईजी अंडरस्टैंड कर लें। वेल, चलिए वीडियो स्टार्ट करें। दोस्तों, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हो, यहाँ पे काफी सारे बैंक के यहाँ पे और credit card शो कर रहा है। ये कौन सी एप्लीकेशन आपको मैं बताता हूं, लेकिन आपको वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि मैं जो समझाना चाह रहा हूं वो आप समझ लीजिए। जैसे आप डिटेल्स पे क्लिक करोगे तो आपको सारे चीज यहां पे देखने को मिलेगा। डिटेल्स में रिवॉर्ड्स क्या देती है, ज्वाइनिंग पैकेज क्या है, मतलब ज्वाइनिंग क्या है, फ्री डिटेल्स में क्या है, मतलब इसकी मोर में क्या है, सारे चीज यहां पे आपको मालूम चल जाएगा। किसी भी credit card को अप्लाई करने से पहले उसकी एनुअल फी, उसकी ज्वाइनिंग फी प्रॉपर यार देख लीजिएगा। इसमें जो मैं बता रहा हूँ ना, यहाँ पे Lifetime free credit card भी है और यहाँ पे हाई चार्जेस वाले भी credit card है। देखो, आप मिडिल में हो, मिडिल क्लास के हो तो हाई चार्जेस वाला लेना आपके लिए सही नहीं है। जितनी हाई चार्जेस के credit card लोगे, मतलब एनुअल फी दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार की, तो उसमें आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है। तो you are not a businessman. अगर आप बड़ा बिजनेसमैन नहीं हो तो ये कार्ड आपके लिए सही नहीं है। कार्ड अप्लाई करने से पहले कार्ड की डिटेल्स जरूर चेक कर लीजिएगा, उसकी क्या है चार्जेस, क्या है फी, ये सारी चीज चेक कर लेना, बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे कार्ड है। अंडरस्टैंड गाइस, आई होप कि आप समझ पा रहे हो। वीडियो लाइक नहीं किए हो, लाइक कर दो यार। एप्लीकेशन को डाउनलोडिंग करने के बाद में जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो, आप लेफ्ट साइड थ्री लाइन पे आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ पे credit card दिख रहा है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे माई ऑफर पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाली पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे व्यू डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा और पूरा डिटेल्स देख लीजिएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोडिंग करोगे, कुछ परमिशन मांगेगा, उसे अलाउ कर दीजिएगा। बैंक बाजार डॉट कॉम ये एप्लीकेशन का नाम है, प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, बहुत ही अच्छा इसकी रेटिंग है। और आपको इस रेटिंग से क्या लेना देना है, आप तो यहाँ से credit card अप्लाई कर रहे हो, आपको डायरेक्ट आपकी बैंक से आपको लेन देन है, तो आप यहाँ से credit card अप्लाई कीजिए। Bank Bazaar dot com is the biggest company, finance से बहुत ही नंबर वन है, मतलब कि बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, कंपनी है, आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, कोई डरने की बात बिल्कुल ही नहीं है, राइट। तो बैंक बाजार डॉट कॉम याद रखिए, एप्लीकेशन कीजिए डाउनलोडिंग, वहां पे कीजिए फुलफिल और अपने डिटेल कीजिए सबमिट और अप्लाई कीजिए अपने मनपसंद credit card को। अब जैसे कि मैंने दोस्तों वीडियो में बताया था कि कितने सैलरी को आनी हो, सैलरी का आपकी कितनी होनी चाहिए, आपको कार्ड मिलेगा कि नहीं। तो देखिए यहां से किसी भी एप्लीकेशन से, बैंक से, कहीं से भी सैलरी पे ही credit card मिलता है। एक बात आप दिमाग में रखिएगा, बिजनेसमैन को भी credit card मिलता है, लेकिन उनको टर्नओवर ज्यादा दिखाना होता है। लेकिन अगर आप सैलरी, अगर एम्प्लॉइज हो, किसी कंपनी में जॉब करते हो, तो आपकी मिलने के चांसेस ज्यादा है। जैसे कि आप किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हो, हर मंथ आपके अकाउंट में पेमेंट आता है, और जब कोई भी credit card अप्लाई करोगे वहां पे बैंक स्टेटमेंट आपकी मांगी जाती है, जिसमें वो लोग देख लेते हैं तीन महीने में हाँ पर्टिकुलर एक कंपनी से इनके अकाउंट में पेमेंट आ रहा है। पेमेंट कितना आना चाहिए, minimum payment twelve thousand minimum salary अगर आपका है तो आप ऑलमोस्ट किसी भी कंपनी से आप जो है credit card अप्लाई कर सकते हो। पंद्रह हजार, बारह हजार से पंद्रह हजार तक रहती है मिनिमम, और मैक्सिमम की यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है दोस्तों, तो आप इजी यहाँ पे कर ले। रही बात सिबिल स्कोर की, सिबिल स्कोर भी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपने कहीं से भी लोन नहीं लिया है, कहीं से भी कुछ भी आपने कोई भी जगह से पैसे लेन देन, credit card कोई भी आपके पास नहीं है, तो आपको हो सकता है कि यहां से credit card नहीं मिले। तो आप कोशिश कीजिए कि आपका जो सैलरी कार्ड जिस बैंक में है वहीं से जैसे भी मैनेजर से बात करके credit card लीजिए। एक बार credit card ले लोगे, उसके बाद कुछ भी सामान परचेस करोगे ऑनलाइन, फ्लिपकार्ट, अमेज़न, किधर भी, उसके बाद वो पैसे रिटर्न करोगे, देन आपका सिबिल स्कोर बढ़ेगा। अब सिबिल स्कोर क्या है, कुछ लोग कहेंगे ऐसा थोड़ी होता है। देखो भाई, मैच खेलने से रन बनता है ना, वैसे ही कोई भी प्रोडक्ट लेके पैसा रिटर्न करे तो वो क्या करते हैं, आपका सिबिल स्कोर डिपार्टमेंट में उस चीज को रिपोर्ट करते हैं कि हमने एक ये कंपनी एक, एक साइकोलॉजी, मतलब एक साइकोलॉजी बोलो या एक सिस्टमेटिक बोलो, इस तरह से वर्क करता है। जब आप कोई कंपनी के पैसे लोगे, रिटर्न करोगे, आपकी वो पैसे रिटर्न कर दिया, इसका प्रूफ वो लोगों को देना पड़ता है किसी जगह पे जहां पे सिबिल डिपार्टमेंट है। अब वो लोग वहां पे आपके स्कोर बनाता है कि this person is very good, ये लोग uh, इनकी बैकग्राउंड अच्छी है, तो वहां पे एक सिबिल स्कोर क्रिएट होते जाता है और सिबिल स्कोर होते होते आपका सिबिल स्कोर एक बढ़िया हो जाता है। सिबिल स्कोर बढ़िया रहेगा, कहीं से भी लोन मिनिमम इंटरेस्ट रेट में मिलेगा, कहीं भी कुछ भी आप अप्लाई करोगे आपको इजी मिल जाएगा। जैसे कि भाई का अभी आपको मैं किसी वीडियो में बताऊंगा, इतने सारे credit card हो गए हैं मेरे पे, मेरे पास, मैं आपको क्या बताऊं। तो credit card अगर आपके पास नहीं है तो आप अपने, अपने कहीं से भी बैंक का लोन भी नहीं लिया है तो आप अपने बैंक से लीजिए, अप्लाई यहां से कीजिए, ट्राई कीजिए, मिलता है तो बेस्ट है, नहीं तो यहां से नहीं मिलता है तो आप अपने बैंक से ट्राई कीजिए। वेल आई होप कि इस वीडियो में जो भी कुछ बताया आपको समझ में आ गया होगा।
फिर भी किस तरह से कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो आप सोचेंगे कैसे मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं सिबिल स्कोर खराब हो गया है, कोई भी लोन आपके ऊपर नहीं है, तो प्लीज आप जो है कोई भी credit card अपने बैंक से ले लीजिए और कुछ एक दो महीने तीन महीने के लिए आप इसे यूज कीजिए, पैसा टाइम टू टाइम फिल के मतलब पे कीजिए, ऑटोमेटिकली वो बैंक आपका सिबिल स्कोर को रिपोर्ट करेगा, आपका स्कोर बढ़िया हो जाएगा, राइट। उसके बाद उस कार्ड को अगर चार्जेबल है तो उसे आप डीएक्टिवेट कर दीजिएगा। एक साल यूज करने के बाद में आपका एक बार सिबिल स्कोर बन गया, उसके बाद दुनिया का कहीं भी आप जाइए, आपको कोई भी कंपनी आपको credit card देने में रोकेगा नहीं। कुछ भी अब डाउट तो बचा नहीं होगा, फिर भी कुछ सोच रहे हो तो कमेंट में कर दीजिए। यहां तक आपने वीडियो देखा है तो आप मेरे लिए स्पेशल हो यार, एक लाइक कर दीजिए और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं इसी एक और जबरदस्त शानदार वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and take care.